Welcome back to my channel viewers. इस वीडियो में आज हम लोग Coal and Petroleum चैप्टर पढ़ने वाले हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है। ये क्लास एट्थ की बुक का चैप्टर फिफ्थ है, Coal and Petroleum. इस चैप्टर से आपको टेट में भी क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, सीटेट में भी इस चैप्टर से क्वेश्चंस आते हैं। एंड में हम लोग सीटेट में जितने भी क्वेश्चंस आए हैं उसको लगाएंगे। ये पार्ट वन है, इसमें हम लोग कोल के बारे में अच्छे से समझेंगे। पार्ट टू में हम लोग पेट्रोलियम के बारे में समझेंगे, साथ ही साथ सीटेट में जितने भी क्वेश्चंस आए हैं उसको भी लगाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, अच्छे से समझते हैं कि कोल कैसे प्राप्त हुआ है, पेट्रोलियम से कौन-कौन से प्रोडक्ट मिलते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हम ह्यूमन बीइंग्स अपनी डेली लाइफ में बहुत सारे मटेरियल्स का यूज़ करते हैं, जैसे कि, अ, जैसे कि नहाने के लिए पानी का यूज़ करते हैं, सनलाइट का उपयोग करते हैं, हवा, मिट्टी, इन सब का हम लोग डेली लाइफ में यूज़ करते हैं। और कुछ ऐसे संसाधन का यूज़ करते हैं जो कि मैन मेड होते हैं। तो ऐसे संसाधन जिनका जो मैन मेड होते हैं उन्हें मैन मेड रिसोर्सेज कहते हैं। और ऐसे संसाधन जो प्रकृति से प्राप्त होते हैं हमें, जो नेचर से प्राप्त होते हैं, उन्हें नेचुरल रिसोर्सेज कहते हैं। जैसे कि कौन-कौन से आएंगे इसमें, जैसे कि पेट्रोल है, डीजल है, और, अ, कोक है, कोल है, स-, सन है, सनलाइट है, वाटर है। ये सारे कैसे हैं? ये सारे नेचुरल रिसोर्सेज हैं। अब ये क्वेश्चन उठता है, क्या नेचुरल रिसोर्सेज जो हमें प्रकृति से प्राप्त हुई हैं चीज़ें, उनका हम लोग जितना भी इस्तेमाल करें वो ख़त्म नहीं होंगे या ख़त्म हो जाएंगे? इस आधार पर हम नेचुरल रिसोर्सेज को दो हिस्सों में बांट सकते हैं। पहला है इनएग्जॉस्टेबल रिसोर्सेज, सेकेंड है एग्जॉस्टेबल रिसोर्सेज। इनएग्जॉस्टेबल रिसोर्सेज कौन से होते हैं और एग्जॉस्टेबल रिसोर्सेज कौन से होते हैं, आज हम इसको समझेंगे। Natural resources can be classified into two categories. First is inexhaustible natural resources. Inexhaustible natural resources ऐसे रिसोर्सेज होते हैं जिनका हम लोग जितना भी यूज़ करें वो ख़त्म नहीं होंगे। जैसे कि सनलाइट है, एयर है, इनका हम लोग जितना भी यूज़ करें ये ख़त्म नहीं होंगे। सेकंड कौन सा है? एग्जॉस्टेबल नेचुरल रिसोर्सेज। ऐसे रिसोर्सेज जिनका इस्तेमाल ज़्यादा करने से आगे की जनरेशन को ये नहीं मिलेगा। जैसे कि क्या है, कोल है, पेट्रोलियम है, नेचुरल गैसेस हैं। तो इस चैप्टर में मेनली हम लोग को क्या पढ़ना है, Coal and Petroleum के बारे में पढ़ना है, जो कि क्या है, एक एग्जॉस्टेबल नेचुरल रिसोर्सेज है। तो चलिए अच्छे से पढ़ते हैं Coal and Petroleum के बारे में। उससे पहले हम लोग एग्जॉस्टेबल, अ, को एक बार डेफिनेशन के साथ समझ लेते हैं।
Exhaustible natural resources. The amount of these resources in nature is limited. They can be exhausted by human activities. यानी कि ऐसे रिसोर्सेज जिनका ज़्यादा इस्तेमाल करने से ये ख़त्म हो जाएंगे, जो हमारे नेचर में लिमिटेड ही हैं, वो रिसोर्सेज एग्जॉस्टेबल नेचुरल रिसोर्सेज कहलाते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल देखिए, यहाँ पे फॉरेस्ट है, wild life, wild wild life यानी कि पहले आपने देखा होगा कई ऐसे जानवर होते थे जो अब नहीं हैं, जिनका सिर्फ हम लोगों ने किताबों में ही, जिनके बारे में सिर्फ हम लोगों ने किताबों में ही पढ़ा है। सेकेंड और क्या है, मिनरल्स हैं, कोल हैं, पेट्रोलियम है, नेचुरल गैसेस हैं। कोयले का ज़्यादा इस्तेमाल करेंगे तो एक टाइम पे ये ख़त्म हो जाएंगे, पेट्रोलियम का आप ज़्यादा इस्तेमाल करेंगे ये भी एक टाइम पे ख़त्म हो जाएंगे। तो ऐसे मटेरियल्स जिनका ज़्यादा इस्तेमाल करने पर ये ख़त्म हो जाते हैं, ख़त्म हो जाएंगे, उनको क्या कहेंगे, उनको एग्जॉस्टेबल नेचुरल रिसोर्सेज कहते कहेंगे। अब हम लोग क्या पढ़ेंगे, what is fossil fuel. Fossil fuel क्या होते हैं? सबसे पहले हम लोग फ्यूल को समझते हैं। फ्यूल यानी कि ईंधन, जिसे हिंदी में ईंधन बोलते हैं। ईंधन क्या, अ, कोई भी पदार्थ जिसको जलाने पे हमें हीट प्राप्त होती है उसे फ्यूल कहते हैं। फॉसल मतलब, मतलब क्या होता है, फॉसल यानी कि dead dead animal and plants को फॉसल कहते हैं। ऐसे फ्यूल जो कि हमें डेड एनिमल और प्लांट से प्राप्त होते हैं उन्हें फॉसल फ्यूल कहते हैं। यहाँ पे देखिए लिखा है, fossil fuels were formed from the dead remains of living organism millions of years ago. Fossil fuels are exhaustible resources. Fossil fuels ऐसे रिसोर्सेज हैं जिनका ज़्यादा इस्तेमाल करने पे ये एक टाइम पे ख़त्म हो जाएंगे। थर्ड है coal, petroleum and natural gas are fossil fuels. Coal, petroleum और नेचुरल गैस क्या है, एक फॉसल फ्यूल है जिसके बारे में इस चैप्टर में हम लोग अच्छे से पढ़ने वाले हैं, कोल, पेट्रोलियम और नेचुरल गैस के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, कोल को समझते हैं। कोल यानी कि कोयला, आप सभी ने अपनी लाइफ में कोयला देखा होगा। पहले ज़माने में कोय-, कोयला जला के लोग खाना बनाया करते थे। इसी को आज हम लोग पढ़ने वाले हैं। It is as hard as stone and is black in colour. ये किस कलर का होता है, काले रंग का होता है, स्टोन की तरह हार्ड होता है। सेकंड क्या है, coal is one of the fuel. Coal एक ऐसा फ्यूल है जिसका इस्तेमाल हम लोग खाना बनाने में करते हैं। थर्ड क्या है, earlier it was used in railway engines to produce steam to run the engine. आपने पहले सुना होगा कि रेलगाड़ी पहले ज़माने में कोयले से चला करती थी। कोयला क्या करता था, कोयला स्टीम देता था जिससे इंजन चलता था। It is also used in thermal power plants. इसका इस्तेमाल थर्मल पावर प्लांट्स में भी किया जाता है इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने में। Coal is also used as fuel in various industries. Coal का इस्तेमाल बहुत सी इंडस्ट्रीज़ में करते हैं as a fuel.
ईंधन के तौर पे। अब क्वेश्चन ये उठता है, how is coal formed? Coal कैसे हम लोग को, कैसे इसकी स्टोरी जानेंगे कि कोल कैसे बना, कोल कैसे हम लोग को मिला। तो about 300 million years ago the earth has the earth had dense forest in low lying wetland areas due to natural processes like flooding. These forests These forests got buried under the soil. As more soil deposited over them, they were compressed. The temperature also rose as they sank deeper and deeper. Under high pressure and high temperature, dead plants got slowly converted to coal. यहाँ पे क्या कह रहे हैं कि 300 मिलियन ईयर्स पहले अर्थ पे, हमारी पृथ्वी पे बहुत सारे पेड़ पाए जाते थे। जो नेचुरल चीज़ें होती हैं, जैसे फ्लड है, अर्थक्वेक है, इस तरह की, तो वहाँ कहाँ पाए जाते थे? In low lying wetland areas में, यानी कि निचले इलाके में जो पेड़ पाए जाते थे, फ्लड के आने की वजह से वो सभी पेड़ मिट्टी के अंदर चले गए। ड्यू टू फ्लड वो सभी जितने भी पेड़ थे वो पूरे ज़मीन के अंदर ढह गए और उसके ऊपर मिट्टी जमा हो गई। अंदर ज़मीन के अंदर बहुत हाई टेम्परेचर और प्रेशर की वजह से क्या हुआ, वो जितने भी पेड़ जो ज़मीन के अंदर चले गए थे वो स्लोली स्लोली कन्वर्ट हो गए। किस फॉर्म में? कोल के फॉर्म में, कोयला बन गए, जिनको बनने में कई मिलियन साल्स लगे। तो इस तरह से कोल प्राप्त होता है। अब इनका हम लोग अगर ज़्यादा यूज़ करेंगे तो आगे जनरेशन को ये नहीं मिलने वाला है। तो यही यहाँ पे बताया जा रहा है। As coal contains mainly carbon, जो कोल होता है, जो कोयला होता है, उसमें कार्बन जो एलिमेंट होता है वो सबसे ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है। The slow processes of conversion of dead vegetation into coal is called carbonization. Carbonization कौन सी प्रोसेस होती है? ये एक ऐसी प्रोसेस होती है जिसमें डेड वेजिटेशन कन्वर्ट होता है कोल में। ये ऐसी स्लो प्रोसेस होती है जिसमें कन्वर्जन होता है डेड वेज-, डेड वेजिटेशन का कोल में। तो इस प्रोसेस को क्या कहते हैं? कार्बोनाइजेशन कहते हैं। अब हम लोग पढ़ेंगे कि का जो कोल है उसकी वो फर्दर प्रोसेसिंग करने से हमें कौन-कौन से यूज़फुल प्रोडक्ट मिलते हैं, प्रोडक्ट्स मिलते हैं। जैसे यहाँ पे देखिए लिखा है, coal is processed in industries to get some useful product such as coke, coal tar and coal gas. Coal से हमें क्या-क्या यूजफुल प्रोडक्ट मिलते हैं, आपको ये ध्यान रखना होगा, क्वेश्चंस आते हैं। कोल से हमें कोक प्राप्त होता है, कोल तार प्राप्त होता है जिसे डाबर बोलते हैं, और कोल गैस प्राप्त होती है। अब हम लोग एक एक करके सबके बारे में थोड़ा-थोड़ा जानेंगे जो जो इम्पोर्टेंट है। कोक, It is tough, porous and black substance. ये क्या है? ये एक तरह का काला सब्सटेंस होता है जो कि टफ होता है, पोरस यानी कि इनके, इनमें पोर्स पाए जाते हैं। It is an almost pure form of carbon. ये क्या है? ये एक प्योर फॉर्म है कार्बन की। Coke is used in the manufacture of steel and in the extraction of many metals. ये मैन्युफैक्चर ऑफ स्टील में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है, एक्सट्रैक्शन ऑफ मैनी मेटल्स में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है कोक का। अब हम लोग कोल तार के बारे में पढ़ेंगे। कोल तार यानी कि जो, जमी, जो बाहर सड़कें बनने में जो डाबर होता था, काला काला गाढ़ा गाढ़ा लिक्विड, उसी को कोलतार बोलते हैं। इट इज़ ब्लैक, काले रंग का होता है, थिक लिक्विड, गाढ़ा लिक्विड होता है, विद एन अनप्लेजेंट स्मेल। अब हम लोग देखेंगे कि कोलतार का इस्तेमाल कहाँ कहाँ होता है। Products obtained from coal tar are used as starting materials for manufacturing various substances used in everyday life and in industry like synthetic dyes. इनका इस्तेमाल जो कपड़े की रंगाई होती है उसमें किया जाता है। ड्रग्स यानी कि दवाइयों में, मेडिसिन्स में इसका इस्तेमाल किया जाता है। एक्सप्लोजिव्स यानी कि जो पटाखे होते हैं उनमें भी इसका इस्तेमाल किया जाता है, यूज़ किया जाता है कोलतार कोलतार को। परफ्यूम्स में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है, प्लास्टिक्स में, पेंट्स में, फोटोग्राफिक मटेरियल्स में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। रूफिंग यानी कि छत बनाने में कोलतार का इस्तेमाल किया जाता है। और नेफ्थलीन बॉल्स, आप सभी ने नेफ्थलीन बॉल्स देखी होंगी, नहीं देखी हैं तो वाइट कलर की छोटे-छोटे जो डालते हैं वॉश बेसिन में डालते हैं, कपड़ों में भी इसको डालते हैं ताकि जो भी कीड़े मकोड़े हैं वो ना लगे, उसमें भी कोलतार का इस्तेमाल किया जाता है, यूज़ किया जाता है। These days bitumen, a petroleum product, is used in place of coal tar for metalling the roads. Roads बनाने में जो डाबर का इस्तेमाल किया जाता था, कोलतार का इस्तेमाल किया जाता था, लेकिन अब क्या होता है, अब बिटुमिन का इस्तेमाल किया जाता है। बिटुमिन क्या है? एक पेट्रोलियम प्रोडक्ट है। अब क्या होता है, अब कोलतार का इस्तेमाल नहीं किया जाता है, अब बिटुमिन का इस्तेमाल किया जाता है, तो इसे ध्यान रखिएगा। बिटुमिन क्या है? बिटुमिन एक पेट्रोलियम प्रोडक्ट है। अब हम लोग कोल गैस के बारे में समझेंगे, जो कि कोल का ही, कोल से ही प्राप्त होता है। Coal gas is obtained during the processing of coal to get coke. जब हम लोग कोल से कोक गेट करते हैं, कोक बनाते हैं, लेते हैं, प्राप्त करते हैं, उस वक्त कोल गैस हम लोग को मिलती है। इसका यूज़ कहाँ होता है? It is used as a fuel in many industries situated near the coal processing plants. इनका इस्तेमाल कई इंडस्ट्रीज़ में किया जाता है एज अ फ्यूल।
उसके बाद जो इम्पॉर्टेंट है वो है टाइप्स ऑफ कोल। कोल की चार वैरायटीज़ पाई जाती हैं जो इम्पॉर्टेंट है। पहला क्या है? पीट, सेकंड है लिग्नाइट, थर्ड है बिटुमिनस एंड सब बिटुमिनस, फोर्थ है एंथ्रासाइट। एंथ्रासाइट में सबसे ज़्यादा कार्बन एलिमेंट पाया जाता है, इसलिए सबसे हाईएस्ट कोल माना जाता है। और पुअरेस्ट कौन सा माना जाता है? लिग्नाइट माना जाता है। आई होप आपको कोल चैप्टर समझ में आ गया होगा। अगर कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स पे कमेंट करके ज़रूर पूछें। अगर आपको ये चैप्टर समझ में आया हो तो इस वीडियो को लाइक करिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और शेयर करना ना भूलिए।